नमस्कार, मैं Baljeet Dhaka Pinnacle coaching centre से आप सभी का स्वागत करता हूं। और आज हम डिस्कस करते हैं टायर 2 की स्ट्रेटजी है, प्रिपरेशन tier 2 math से रिलेटेड कैसे करनी चाहिए। 2016 SSC CGL tier 2 जैसा कि आप सभी जानते हैं नवंबर में होगा और अभी लगभग 60 डेज मुश्किल से बाकी है। आप बोल सकते हैं कि रिवर्स काउंटडाउन स्टार्ट हो चुकी है, उल्टी गिनती स्टार्ट हो चुकी है और हर स्टूडेंट को जो टायर 1 अभी एग्जाम दिया है और 110 प्लस जो स्कोर कर रहे हैं उनको इमीडिएटली टायर 2 की स्ट्रेटजी दिमाग में होनी चाहिए उनके और तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। पिनेकल की तरफ से, पिनेकल कोचिंग सेंटर की तरफ से जो पिनेकल के स्टूडेंट्स हैं या पिनेकल को ज्वाइन करना चाहते हैं उनके लिए हमारा क्या मैसेज है मैथ से रिलेटेड, क्योंकि इंग्लिश से रिलेटेड मैडम ने अपनी स्ट्रेटजी को साफ किया है। अब मैथ से रिलेटेड और हमारा जो JobAssure Program है टायर 2 से रिलेटेड, वो आप लोगों के सामने मैंने आप सभी को बता दिया। और 15 सितंबर से डे वाइज प्रोग्राम स्टार्ट होने वाला है और उसमें मैथ कैसे हम लोग कवर करेंगे उसके बारे में डिटेल से जानकारी इस प्रेजेंटेशन के माध्यम से मैं बताने की कोशिश करूंगा कि जॉब अश्योर में मैथ की जो भूमिका होगी वो डे वाइज कैसे होगी और हम उसमें क्या करने जा रहे हैं और स्टूडेंट्स को मैथ कैसे तैयार करना चाहिए उसके बारे में जानकारी दे रहे हैं। एक तो कुछ स्टूडेंट्स के दिमाग में मिथ्स होते हैं और वो मिथ्स को लेकर कुछ धारणाएं होती है और वो मिसगाइडेड होते हैं, और वो कौन से चीजें हैं जो उनको मिसगाइड कर रही है। ऑब्वियसली उसको मिसगाइड करने वाले बहुत होते हैं, लेकिन जो क्या तीन चार चीजें होती है जो मिसगाइड होने का कारण बनती है। ए कि कई स्टूडेंट्स को लगता है कि टायर 2 का मैथ का लेवल हाई होता होगा, क्योंकि टायर 1 है वो सबसे पहले होता है इसलिए छोटा लेवल, टायर 2 उससे बड़ा लेवल और टायर 3 उससे बड़ा लेवल और टायर 4 और सबसे बड़ा लेवल। स्टूडेंट्स ऐसे मानकर चलते हैं। ये बिल्कुल गलत बात है। अगर हम पिछले 3-4 साल का अगर उसका एनालिसिस किया जाए तो आप देखेंगे कि टायर 2 से कंपैरेटिवली टायर 1 के क्वेश्चन ज्यादा आसान और ज्यादा मुश्किल होते हैं और टायर 1 की तुलना में यहां तक कि CHSL के पेपर और भी ज्यादा कई बार मुश्किल देखे गए हैं। तो ये सोचना कि टायर 1 ज्यादा मुश्किल होगा या टायर 2 ज्यादा मुश्किल होगा, यह बिल्कुल गलत है। दोनों के क्वेश्चन है लगभग सेम होते हैं, कोई मुश्किल या आसान नहीं है इसमें, दोनों ही बराबर होते हैं। तो जैसे आप लोग टायर 1 की तैयारी कर रहे थे, मैथ आपने पढ़ाई की थी, बाय चांस थोड़े क्वेश्चन कंपैरेटिवली इजी आए थे, इस बात की संभावना होगी कि टायर 2 में भी इजी आने की काफी चांस होंगे, क्योंकि शायद जो ऑनलाइन पैटर्न एसएससी ने डेवलप किया है उसकी वजह से थोड़ा सा 5-7% है वो नीचे रखने की हो सकता है संभावना हो, लेकिन एसएससी अपने क्वेश्चन रिपीट करती है, एसएससी का अपना दायरा है, एसएससी के क्वेश्चन यूनिक होते हैं और एसएससी के क्वेश्चन मैथ से रिलेटेड या और किसी चीज से रिलेटेड वो दूसरे जो जैसे बैंकिंग है, रेलवे है, सीडीएस है, एनडीए है या और कोई एलआईसी है, इंश्योरेंस है, हर एग्जाम का पैटर्न वो डिफरेंट होता है। तो एसएससी का अपना पैटर्न होता है, इसके क्वेश्चन दूसरों से ज्यादा मैच नहीं होते। दूसरा एक तो ये जो क्लैरिटी मैंने आपको बताई है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, टायर 2 का लेवल हाई होता है, टायर 1 और टायर 2 सेम। दूसरा, टायर 2 का सिलेबस है वो वास्ट होता होगा। अब एक स्टूडेंट के बारे में, स्टूडेंट को ये भी होता है, आमतौर पे स्टूडेंट को लगता है कि टायर 2 में तो कुछ भी पूछा जा सकता है, +2 लेवल तक, ग्रेजुएशन लेवल तक, इस तरह की बातें दिमाग में होती है। ट्रिग्नोमेट्री पता नहीं कितना एडवांस, ज्योमेट्री कितना एडवांस होगा, पता नहीं कितनी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, ऐसा भी कुछ नहीं है। जो टायर 1 में सिलेबस था, मैथ का सिलेबस उतना ही होता है। इंग्लिश में जो मैडम ने आपको बताया भी होगा कि नरेशन और एक्टिव पैसिव वॉइस में थोड़ा फर्क होता है, वरना मैथ का सिलेबस होता है वो बिल्कुल सेम सिलेबस होता है। तो आपको टायर 2 और टायर 1 के सिलेबस में तो कोई ज्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं है, सेम सिलेबस और सेम क्वेश्चन। दूसरा एक और मिथ होता है, और ये बहुत बड़ा मिथ होता है, इसको समझाना बड़ा मुश्किल होता है। कई स्टूडेंट को लगता है कि उनका मैथ बहुत अच्छा है, इंग्लिश अच्छी नहीं है, या उनको लगता है मैथ भी अच्छा है इंग्लिश भी अच्छा हो जाएगा, बस थोड़ी सी तैयारी करने की जरूरत है। वो शायद ये भूल गए कि ये थोड़ी सी तैयारी है वो आपके अनुसार नहीं चल सकती। जो नंबर ऑफ वैकेंसीज होती है, कितने लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं उसमें, उसके अनुसार होगी। क्वेश्चन पेपर आसान या मुश्किल से नहीं होगा, क्वेश्चन ये होगा कि कितनी वैकेंसी है और कितने लोग इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उसी के अनुसार सारा फैसला होता है। तो अगर वो गुड है, बहुत अच्छा है, गुड बेटर हो सकता है वो, लेकिन क्या वो बेस्ट है, इसकी क्वेश्चन मार्क हमेशा रहेगा उसके ऊपर, क्योंकि वो कंपैरेटिवली नहीं सोच पाता। उसको लगता है कि 200 का जो पेपर होता है टायर 2 का मैथ का, उसमें से वो 170 स्कोर कर रहा है, 180 कर रहा है, और उसके दिमाग में अगर ये है कि बहुत अच्छा स्कोर है, तो मैं ये बोलूंगा कि ये उसी दिन उसका खात्मा हो चुका है, वो जॉब लगना उसके लिए मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि ये जो स्कोर है ऐसे स्कोर करने वाले बहुत सारे स्टूडेंट हैं और बहुत सारे स्टूडेंट की नौकरी नहीं लग सकती, नौकरी बहुत कम की लगेगी। जैसे हमने देखा कि 3800 के आसपास वैकेंसी है, चलो और बढ़ने के बाद में 8000 10,000 हो जाती है, लेकिन फिर भी ये स्कोर है बहुत ज्यादा डिफेंड करने लायक स्कोर नहीं है। आज के टाइम में जो कंपटीशन का लेवल है, जितनी बेरोजगारी है प्राइवेट सेक्टर में, और सारे बीटेक एमटेक सारे लोग तैयारी कर रहे हैं, पीओ वगैरह तैयारी कर रहे हैं, सारे एसएससी का एग्जाम दे रहे हैं, तो उसमें और 2 महीने का रीजनेबल टाइम होगा, तो ये स्कोर बिल्कुल 170, 180 या 1, यहाँ तक कि 190 भी हो सकता है आपके लिए सिरदर्द क्रिएट हो। तो आपको ये स्कोर को खुश नहीं होना चाहिए, आप अपने आप को अच्छा नहीं बोल सकते। अच्छे की डेफिनेशन कंपेरेटिव होगी और वैकेंसी के अनुसार होती है, तो इस बात को थोड़ा ध्यान रखें। All competitive exam has same pattern और मैथ। आजकल ये हर चीज की तैयारी करना लगभग, क्योंकि बेरोजगारी इतनी है, प्रेशर बहुत होता है, किसी की शादी होनी है उसके बाद किसी के पेरेंट्स बोल रहे हैं कि कोई बिजनेस स्टार्ट कर दे, इस तरह का प्रेशर बहुत होता है, हर तरह की तैयारी करते हैं। तो लेकिन हर एग्जाम का अपना पैटर्न होगा और मैथ के क्वेश्चन डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। जैसे बैंक के क्वेश्चन बिल्कुल डिफरेंट होते हैं, एसएससी के क्वेश्चन बिल्कुल डिफरेंट होते हैं, सीडीएस के क्वेश्चन बिल्कुल डिफरेंट होते हैं, कैट के क्वेश्चन बिल्कुल डिफरेंट होते हैं, एनडीए के क्वेश्चन बिल्कुल डिफरेंट होते हैं, एसएससी के क्वेश्चन बिल्कुल डिफरेंट होते हैं। आपको तैयारी SSC CGL की करनी है तो SSC CGL के क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए, बाकी क्वेश्चन पे आप मत दीजिए। गुमराह होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ज्यादा बहुत सारे कोचिंग सेंटर जो मिक्स तैयारी करवाते हैं या जो गाइड करने वाले होते हैं आमतौर पे, वो ज्यादातर बेरोजगार भी होते हैं गाइड करने वाले, क्योंकि जो एक्सपर्ट होगा उसके पास टाइम नहीं होगा, बहुत प्रोफेशनल होगा वो। लेकिन जो 2-3 साल से लगातार हर तरह की चीज की तैयारी करें तो वो सबको घुमाने की संभावना उसमें हो सकती है, क्योंकि वो ज्यादातर लोगों के कॉन्टेक्ट में हो सकता है जो बेरोजगार है। तो ये ध्यान रखिए इस बात का कि स्पेशलाइज्ड तैयारी करने की आपको आवश्यकता होगी, हर क्वेश्चन को समझना होगा, तभी जो एक एक दो दो क्वेश्चन का डिफरेंस है, क्योंकि एक क्वेश्चन अगर मैथ का गलत होता है तो इसका मतलब 2.5 मार्क्स का डिफरेंस होगा। और जो एक मेरा वीडियो देखिए, उसमें इंटरव्यू और नॉन इंटरव्यू पोस्ट में कितना नैरो डिफरेंस होता है जिनकी जॉब लगती है और जिनकी नहीं लगती। आप सोचिए जो 0.5 या 0.25 की वजह से आप जॉब की बिना रह जाते हैं तो आपको अगले 60 साल जिंदगी में पछताना पड़ेगा। तो मेरा क्लियर मैसेज कि आप थोड़ा स्पेशलाइज बनिए, समझिए कि एसएससी के क्वेश्चन कौन से होते हैं। और भी कंफ्यूजन होती है स्टूडेंट के दिमाग में। एक कंफ्यूजन ये कि which book और स्टडी मटेरियल, सारे स्टडी मटेरियल सारी किताबें इकट्ठी करता रहेंगे और कोई भी नहीं पढ़ेंगे। 60 डेज का टाइम है, इसका मतलब आपके पास आपको आजादी ये नहीं मिल सकती कि आप है वो एक महीना या 15 दिन किताबें इकट्ठे करने में या स्टडी मटेरियल इकट्ठा करने में या डिस्कशन करने में वो अपना टाइम लगा दें।
फिर स्टूडेंट सोचेगा कि मैं कोचिंग करूं या बिना कोचिंग करूं। उसको दिमाग में यह भी होता है कि वो उसके दिमाग में ये भी होता है कि उसको आता है, मैथ आता है, इंग्लिश आती है, बस उसको प्रैक्टिस की जरूरत होती है। लेकिन क्या उसका लेवल इतना भी है कि उसको जॉब मिल जाए, या सिर्फ आता तो बहुत सारे लोगों को है। जो लोग 1.5 लाख से ज्यादा लोग होंगे जो tier 2 भी जाएंगे, और उसमें से हो सकता है 1 लाख को मैथ आता हो, इंग्लिश आता हो बहुत अच्छी, लेकिन जॉब तो 3,000, 4,000, 5,000, 6,000 लोगों को मिलनी है। तो इसका मतलब कंपेरेटिव है वो। तो ये एक बात का ध्यान रखें कि अगर आपके सामने कोई है जो स्पेशलिस्ट है कोचिंग प्रोवाइड करने वाला या आपको गाइड करने वाला, जो स्पेशलिस्ट है, बेरोजगार नहीं। आमतौर पर आजकल जो ज्यादा टीचर ज्यादातर कोचिंग सेंटर में बने हुए हैं वो लोग हैं जो खुद भी तैयारी कर रहे हैं, दूसरों भी करवा रहे हैं, लेकिन उनका मेच्योरिटी लेवल कभी इतना नहीं हो सकता कि वो कोच कर दे। तो ये थोड़ा ध्यान रखिए, बहुत एक्सपीरियंस टीचर और जो कि बिल्कुल एग्जाम से दूर हो, एग्जाम दे नहीं रहा, वो कोचिंग का काम हो उसका, उससे आपको आपके पैसे लग सकते हैं इसमें, लेकिन अगर लाइफ में आपने लाखों रुपए लगाए हैं, 18 साल 20 साल पढ़ाई पर, कभी ट्यूशन पे, कभी बीटेक पे 5-6 लाख 8 लाख, तो अगर आप 10-20 हजार रुपए, अगर आप 5-10 हजार रुपए आपके लगते हैं, तो मुझे लगता है कि ये इन्वेस्टमेंट पूरी लाइफ में काम आने की संभावना होगी। How many hours good enough, एक ये भी क्वेश्चन पूछा दिमाग में होता है कि मैं कितना पढ़ूं। कोई बोलेगा 16 आवर पढ़िए, कोई बोलेगा 4 घंटे काफी है, कोई बोलेगा 10 घंटे काफी है। मेरे ख्याल से ये सबसे ज्यादा इसमें इन बातों पे ज्यादा डिस्कशन की बजाय जो आपके सामने कंटेंट है और जो तैयारी करने के लिए आवश्यक है वो आप कितनी देर में कर सकते हैं। हो सकता है 8 से 10 घंटा आपके लिए सुफिशिएंट हो, अगर आपके सामने एक गाइड करने वाला है और बिल्कुल साफ कंटेंट है कि आज मुझे ये करना है, आज मुझे ये करना है, तो मुझे लगता है टाइम वेस्टेज नहीं होगा उसमें और वो काफी हो सकता है। और कई स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जिनको वो जॉब कर रहे होंगे, इतना टाइम नहीं होगा, तो हो सकता है उनको अपने टाइमिंग, उनका कंटेंट मैनेजमेंट है वो सॉलिड होना चाहिए। 4 से 5 घंटे या 3 से 4 घंटे भी अगर उनको टाइम मिलता है तो उनकी एफिशिएंसी और एक्यूरेसी और जो कंटेंट मैनेजमेंट है उसमें शार्पनेस होना आवश्यक है। फिर एक क्वेश्चन ये आता है, how much score would be enough. अब वो लोग क्या करते हैं कि या तो पीछे की मेरिट देखने की कोशिश करेंगे और उसमें भी कट ऑफ देखने की कोशिश करेंगे कि पिछले साल 411 गई या 408 गई और मेरा थे 400, अब मैं सिर्फ 8 नंबर की वजह से रह गई या रह गया, या 425 थी और पिछले साल कट ऑफ गई 100 टायर 1 की। इस तरह से वो लोग सोचने की कोशिश करते हैं। आप मुझे एक बात का आंसर देने की कोशिश कीजिए कि क्या आपने 10th class तक या +2 तक कभी 33% या 35% का टारगेट रखा था क्या, जो पास होने के लिए काफी था? शायद ही जो आप तैयारी कर रहे हैं, जो tier 2 में पहुंचे होंगे, वो लोग या अपनी क्लास में टॉपर रहे होंगे या अच्छे स्टूडेंट्स में रहे होंगे, उन्होंने कभी भी 33% का टारगेट नहीं रखा होगा। तो सिर्फ फेल से पास होने के लिए अगर आप टारगेट जिंदगी में नहीं रखा तो सिर्फ कट ऑफ का टारगेट अब क्यों सोच रहे हैं? इसका मतलब जो 411, 408 या 425 या जो 100 टायर 1 में इतनी कट ऑफ जाएगी, उस तरह का दिमाग में अगर बिठाने का मतलब ये हुआ कि आप जॉब से काफी ज्यादा दूर रह रहे हैं। आपको बहुत ही सॉलिड टारगेट, बड़ा टारगेट आपको दिमाग में बिठाना पड़ेगा और उसके लिए इंप्लीमेंटेशन, आपकी एग्जीक्यूशन स्ट्रेटजी बहुत ही क्लियर होनी चाहिए, बहुत ही क्लियर होनी चाहिए। कट ऑफ और मेरिट, मेरिट में वही आएंगे जो मेरिट के बारे में सोचेंगे, और कट ऑफ उन्हीं की मुश्किल से क्लियर होगी या उनकी बिल्कुल भी नहीं होगी जो सिर्फ कट ऑफ तक उसकी सोच रहेगी। जितनी छोटी सोच उतने ही जॉब से दूर। Keep larger picture in mind. अब आता है कि जो चैलेंज और कंफ्यूजन मैंने डिस्कस किया कि स्टूडेंट के दिमाग में आमतौर पर यह घूमता है, अब हम देखने की कोशिश करते हैं कि हम उसमें क्या मदद कर सकते हैं। पिनेकल कैसे अपने स्टूडेंट्स का या जो ज्वाइन करना चाहते हैं या जो हमें फॉलो करते हैं, सीरियसली फॉलो करते हैं, हम उनकी बात नहीं कर रहे जो कि इधर उधर घूमते रहते हैं, हम उनकी बात कर रहे हैं जो डेडिकेटेड SSC CGL की तैयारी कर रहे हैं, उनको क्या करना चाहिए और या हम उनकी कैसे मदद कर सकते हैं। ए कि आप अपने दिमाग में एक बड़ी पिक्चर बनाइए, 60 साल में आगे कहां पे पहुंचेंगे आप, उससे रिलेटेड दिमाग में जरूर बिठाइए, जिससे कि आपका एनर्जी का लेवल और मोटिवेशन का लेवल हाई हो, क्योंकि मोटिवेटेड आदमी ही बेटर तैयार कर सकता है। 20,000 क्वेश्चन 60 डेज में आपको ये टोटल इतने करने हैं। इसका मतलब अगर आपने ये टारगेट अचीव किया कि मुझे 20,000 क्वेश्चन मैंने अटेम्प्ट किए हैं, सोल्व किए हैं, या 20,000 क्वेश्चन पे प्रैक्टिस की है, और वो सारे के सारे क्वेश्चन एसएससी से रिलेटेड हैं, एसएससी के पैटर्न से इधर उधर नहीं घूम रहे, तो यकीन मानिए कि आपने उस 20,000 के क्वेश्चन में जॉब ढूंढने की कोशिश की है और सफलता मिलने की संभावना होगी। दूसरी बात, और वरना आप अगर छोटी सी किताब लेकर बैठ जाते हैं और उसी के ऊपर पीछे पड़े रहते हैं और आपको यह भी पता नहीं है कि ये किताब में होगा क्या, या इधर उधर से जुगाड़ करने की कोशिश करते हैं। अब देखिए, इतने क्रिटिकल मौके पे अगर कोई सिर्फ स्टडी मटेरियल का जुगाड़ करने की कोशिश कर रहा है तो कितने दुख की बात है कि वो 18 साल बहुत बड़ी बड़ी महंगी महंगी किताबें पढ़ रहा था और अब वो 200, 300, 400, 1000 रुपए के लालच में वो सिर्फ कभी इधर किसी की फोटो कॉपी करा ली, कभी इसकी फोटो करा ली, किसी से मांग ली। इस तरह का एटीट्यूड उसको ऐसा ही बनाएगा। Only SSC question, previous year question plus SSC model question, nothing else. अगर आपने इनके अलावा ज्यादा भटकने की कोशिश की, ज्यादा हाई लेवल का क्वेश्चन करने की कोशिश की या ज्यादा कैलकुलेशन रिलेटेड क्वेश्चन करने की कोशिश की, तो आप जॉब से ज्यादा भटक जाएंगे। इसका मतलब बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हैं लेकिन रिजल्ट नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि आपके मेहनत की डायरेक्शन है वो सही दिशा में है ही नहीं। और ऐसे लोगों की संख्या 80% प्लस होती है, क्योंकि वो लोग भटकने की बहुत गुंजाइश रखते हैं। उनको किसी ने बोल दिया कि आप एमबीए की कैट की किताब लेकर तैयारी की है, क्यों बड़े हाई लेवल के क्वेश्चन है, अब वो तो एग्जाम में आने ही नहीं है, उससे क्या फायदा होगा।
कोई बोलता है अरुण शर्मा कीजिए, कोई बोलता है एम टायरा कीजिए, कभी पता नहीं कौन सी किताबें बोलता है। वो अलग अलग एग्जाम के पैटर्न है, एसएससी से उसका कोई लेना देना नहीं है। आप एसएससी से क्वेश्चन कीजिए, आपको फायदा होगा, और उसके लिए आप प्रीवियस क्वेश्चन आपके लिए सबसे बड़ी डायरेक्शन है, सबसे बड़ी डायरेक्शन उसी से आपको पता चल जाएगा आपको किस लेवल, किस रेंज तक तैयारी करनी है। उसके बाद जब आपको रेंज डिफाइंड हो जाए आपकी, तो आप उसी से किसी भी किताब से आप क्वेश्चन वो सिलेक्ट कर सकते हैं। वरना अगर अंधाधुंध करने की कोशिश की तो आप सोचिए कि जंगल में भटक गए हैं, आपको रास्ता पता नहीं है, समुद्र में भटक गए हैं, रास्ता पता नहीं है, तैरना मुश्किल होगा। Fix reasonable time daily 8 to 10 hours. कई स्टूडेंट मेरे से बात करते हैं, नेगोशिएट करने की कोशिश करती है, अगर मेरे पास इतना टाइम नहीं हो तो, अगर मैं उनको बोलूं कि अगर आपको जॉब नहीं मिले तो जॉब तो तभी मिलेगी जब आप टाइम निकालेंगे, और टाइम निकालना पड़ता होता नहीं है किसी के पास में। अगर आप अपना डेली एक्टिविटी शेड्यूल अगर डिसाइड करेंगे कि सुबह 3 बजे उठे या 4 बजे उठकर आपने हर आधा घंटे में क्या किया, तो आपको पता चलेगा कि आपने बहुत सारे ऐसे काम किए जो कि टाइम वेस्टेज थे। Facebook पे लगे हुए हैं, अब व्हाट्सएप पे लगे हुए हैं, फिल्में देखने लगे हुए हैं। आप सोचिए क्या इतनी ज्यादा जरूरत है ये चीज? अखबार पढ़ रहे हैं जरूरत से ज्यादा, हिंदू पढ़ रहे हैं। ये हिंदू वाला एग्जाम नहीं है, हिंदू वाला एग्जाम तो आईएएस का है। आप क्या वोकैब डेवलप कर रहे हो, वो तो एग्जाम में इस तरह से आप डेवलप नहीं कर सकते। 2 महीने का टाइम है, उसमें रिजल्ट ओरिएंटेड होना होगा और उसके लिए जो चीज चाहिए उसके ऊपर बहुत स्ट्रिक्ट निशाना रखना होगा। आप ऐसे नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए 8 से 10 घंटा मुख्य बातों पे, जो मेन एजेंडा एसएससी का उसी पे ध्यान देना है। वो आलतू फालतू Facebook व्हाट्सएप पे या अननेसेसरी जीटीवी एनडीटीवी इन पे लगाने का कोई फायदा नहीं है। एनालाइजिंग एंड प्लानिंग, आप अपने जो गलतियां हो रही होगी या आपकी जो स्ट्रेंथ है, स्ट्रेंथ को और ज्यादा मजबूत करना है। अगर किसी का मैथ मान लिया अच्छा है तो उसको और ज्यादा अच्छा करना है। कई स्टूडेंट क्या करते हैं कि अगर मैथ अच्छा है वो दूसरी चीज पे चले जाते हैं कि अब इंग्लिश को इतना सुधार देंगे, और उसके चक्कर में क्या है कि मैथ से भी नीचे आ जाते हैं और इंग्लिश का लेवल शायद इतना नहीं उठा पाए। तो ए कि आपको एनालिसिस है बहुत सॉलिड होने की जरूरत होगी, बहुत प्रोफेशनल एनालिसिस चाहिए, सिर्फ जुगाड़ू एनालिसिस नहीं चाहिए, और उसके अनुसार आपकी प्लानिंग है उसको फॉलो करें। हर स्टूडेंट की अपनी अपनी प्लानिंग हो सकती है, लेकिन उसको एग्जीक्यूशन पे भी लाए वो। ये बड़ी पिक्चर दिमाग में मैं आपको बताऊंगा, बोलना चाहूंगा कि ये होनी चाहिए आपके दिमाग में इस दिशा में। अब हम चलते हैं, अभी तक जो हमने डिस्कस किया है वो ये 2 पॉइंट डिस्कस किया है मेनली। ए कि स्टूडेंट के दिमाग में कंफ्यूजन क्या होता है और कैसे मिसगाइड होते हैं, मिथ्स कौन से होते हैं, और दूसरा ये कि उनके दिमाग में ब्रॉडर रूप में कौन से टारगेट होने चाहिए जिससे कि वो एग्जीक्यूशन में हेल्प करे।
तो जैसा हम जानते हैं कि मैथ का, और ये सभी जानते होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो आप देख लीजिए कि 100 क्वेश्चन है मैथ के टायर 2 में होते हैं। आपने टायर 1 में 25 क्वेश्चन किए होंगे और बहुत सारे स्टूडेंट तो ये बोल रहे हैं हमने 25 के 25 कर दिए, अच्छी बात है। अब मुझे बताइए, अगर टायर 1 में 25 कर दिए तो टायर 2 में क्या प्रॉब्लम? अब तो टाइम भी है तैयारी करने का, और अब आप जॉब के थोड़े और ज्यादा नजदीक हो गए, तो क्या 100 में से 100 क्वेश्चन नहीं कर सकते? बहुत सारे लोगों के दिमाग में एक ऑटोमेटिक ही अपने आप अवरुद्ध उत्पन्न हो जाता है, ब्लॉक हो जाता है कि वो नहीं कर सकते। जबकि वही स्टूडेंट अगर ये सोचे कि वो कर सकते हैं तो 100% कर सकते हैं, तो पहली बाजी उन्हीं को मिलेगी जो ये सोचेंगे कि वो कर सकते हैं, इसका मतलब करेंगे, और जो ये सोचेंगे कि नहीं कर सकते, इसका मतलब वो वैसे भी नहीं कर पाएंगे। सेम स्टूडेंट, तो डिफरेंस कहां पे है? एटीट्यूड पे है। डिफरेंस कहां है? साइकोलॉजी पे है। डिफरेंस कहां पे है? यहाँ पे मेंटल टफनेस पे है। और डिफरेंस कहां पे है? आपका एम में क्लैरिटी कितनी है, टारगेट के प्रति आप कितना जज्बा रखते हो और कितना बड़ा टारगेट रखो। जितना बड़ा टारगेट होगा आपका, आपके अंदर एग्जीक्यूशन की संभावना उतनी ही ज्यादा उत्पन्न होगी, आपकी इनोवेशन एबिलिटी उतनी ही डेवलप होगी। तो आपको टारगेट में आपको सीधा सीधा बोल रहा हूं बिना किसी लाग लपेट के 200 बाय 200, मतलब 100% का टारगेट रखना होगा। जब आप 100% का टारगेट रखेंगे तो आप जॉब की तरफ भागने की कोशिश करेंगे, नजदीक भी पहुंचेंगे। अगर आपने 170 180 का टारगेट रखा तो ऑब्वियसली अभी टारगेट को अचीव करेंगे के लिए जोर लगाएंगे और आपका टारगेट होगा 140। इस 140 से या 150 से कुछ भी नहीं होने वाला, इससे कुछ भी नहीं होने वाला। आपको क्लरिकल या किसी भी लेवल तक की आज के टाइम में किसी भी एग्जाम में जॉब नहीं मिल सकती इस तरह की सोच से या इतने कम स्कोर से। हाई टारगेट और हाई टारगेट अचीव करने के लिए ज्यादा मेहनत और ज्यादा बेटर स्ट्रेटजी, ज्यादा रेलेवेंट कंटेंट ये आपके पास होनी चाहिए। 2 आवर्स का टाइम इस पेपर के लिए, 200 marks, 0.5 नेगेटिव मार्किंग, मतलब कि अगर आपने 4 क्वेश्चन करेक्ट किए हैं, गलत कर दिए, तो इसका मतलब 2 नंबर आपके गए, 2 नंबर आपके गए। तो इसका नेगेटिव मार्किंग, या कई स्टूडेंट बोलते हैं कि सिली मिस्टेक, उसकी गुंजाइश अब नहीं हो सकती। सिली मिस्टेक की गुंजाइश अब टायर 2 में नहीं होगी। तो आप देखिए, अब एक मैं एनालिसिस कर रहा हूं आपके सामने, और इस एनालिसिस से हमें कई टाइप के इनपुट्स मिलेंगे जो कि गाइड करने में और स्टूडेंट को स्ट्रेटजी बनाने में और समझने में, और हमारी क्या पिनेकल की क्या स्ट्रेटजी रहेगी स्टूडेंट को ज्यादा नंबर मार्क्स दिलाने में और सक्सेस दिलाने में, वो आपके सामने हम लोग अब मैं आपको बताने जा रहा हूं। ये पिछले साल का पेपर है जो कि आया था 2015 से रिलेटेड, और लगभग लगभग बिल्कुल 1-2% अगर वेरिएशन हो सकती है, यही ट्रेंड है वो 2012, 2013, 14, 15 जितने भी अभी पिछले 4-5 साल में जो टायर 2 के हुए हैं वो ऐसे ही पैटर्न को फॉलो किया गया है। सबसे ज्यादा क्वेश्चन, अब ये देखिए, अब इसको मैंने 23 चैप्टर में डिवाइड किया है और 23 चैप्टर के हिसाब से आप भी ऐसा एनालिसिस कीजिए हर मॉक टेस्ट को, जो हमारे 80 मॉक टेस्ट होते हैं होंगे, 40 मैथ्स 40 इंग्लिश, और उसमें सारे प्रीवियस ईयर भी इंक्लूड होंगे और मॉडल क्वेश्चन भी इंक्लूड होंगे और एसएससी से रिलेटेड ही होंगे, इधर उधर नहीं होंगे। तो जैसे मैंने वहां 1 1 1 ऐसे लिखा हुआ है, ये 1 1 लिखने की मेरी वजह यह है कि जैसे क्वेश्चन नंबर 1 अगर वो नंबर सिस्टम है तो मैंने यहाँ पे 1 लिख दिया, अगर अगला क्वेश्चन एवरेज है तो मैंने यहाँ पे 1 लिख दिया, ताकि इसको कैलकुलेट करने में आसानी रहे। आपको जब मॉक टेस्ट दो तो आपको क्या रखना है कि उन पर नाम लिख देना है जैसे, और फिर यहाँ पे काउंटिंग कर देनी है, 45th question number system, 48 number system, ऐसे, क्योंकि रैंडम क्वेश्चन होने हैं। इससे एनालिसिस में आपको ज्यादा स्ट्रॉन्ग एनालिसिस करने में हेल्प मिलेगी। तो नंबर सिस्टम से जो आ रहे हैं क्वेश्चन, 2015 का मैंने आपको पेपर उठाया है और बाकी भी सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है। नंबर सिस्टम के 4 क्वेश्चन आते हैं, एचसीएम एलसीएम के 2 क्वेश्चन आते हैं, सिंप्लीफिकेशन के 2 क्वेश्चन, सेट्स एंड इंडाइसिस 4 question, average से रिलेटेड 5 क्वेश्चन, परसेंटेज से related 3 question, ratio and proportion से related 3 question, question related to age 1, आप इसको चाहे तो आप एवरेज में भी डाल सकते हैं, alligation and mixture 4 question, profit and loss 5 question, discount 4 question, work and time 5 question, work and wages आमतौर पर या तो 0 या 1 क्वेश्चन इससे आ जाता है क्योंकि दोनों चैप्टर इंटर रिलेटेड जरूर है। पाइप एंड सिस्टम से 1 क्वेश्चन, टाइम डिस्टेंस और जो ट्रेन से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं उससे 3, बोट एंड स्ट्रीम से रिलेटेड 1 क्वेश्चन, सिंपल इंटरेस्ट से रिलेटेड 2 क्वेश्चन, कंपाउंड इंटरेस्ट से रिलेटेड 2 क्वेश्चन थे इस पेपर में, ज्योमेट्री से रिलेटेड। अब सबसे ज्यादा जो महत्वपूर्ण आपको नजर रखनी है वो ये कि ज्योमेट्री और मेंसुरेशन दो ऐसे चैप्टर हैं जो कि 25% कंट्रीब्यूट करते हैं, मतलब कि 11 + 14 25 क्वेश्चन आउट ऑफ 100 वो सिर्फ 2 चैप्टर से आ रहे हैं। इसका मतलब इस चैप्टर से अगर आपका एक नंबर भी कटता है तो आपको बहुत पीड़ा होनी चाहिए। किसी भी चैप्टर से अगर एक नंबर कटता है तो पीड़ा होनी चाहिए, लेकिन ये इसका मतलब बहुत ज्यादा है, फिक्स है कि आपको ये दो बहुत अच्छी कमांड हो तो आप 25% पे कमांड कर लिया आपने। ऐसे ही ट्रिग्नोमेट्री के 10 क्वेश्चन थे पिछली बार, अलजेब्रा 9 क्वेश्चन। अलजेब्रा के कुछ क्वेश्चन सेट एंड डाइसिस से आप थोड़ा कर सकते हैं या कुछ रेशियो और प्रोपोर्शन से भी कर सकते हैं, तो लेकिन मैं इसको अलग रखूं तो अलजेब्रा से जो टिपिकल अलजेब्रा क्वेश्चन थे वो 9 थे। तो अगर ज्योमेट्री, मेंसुरेशन, ट्रिग्नोमेट्री, अलजेब्रा की अगर मैं बात करूं तो ये क्वेश्चन कितने हुए, 19 + 25 44 क्वेश्चन, और 5 अगर डाटा इंटरप्रिटेशन के डाल दिया जाए तो 50% है, 49 क्वेश्चन मतलब 50% है वो 4 चैप्टर से हो गए। आमतौर पर इसके 4 या 5 क्वेश्चन आते हैं डाटा इंटरप्रिटेशन के, जैसे कि 5 क्वेश्चन तो 25 में से उसमें भी आए थे, तो आप ये उम्मीद मत करना कि 20 क्वेश्चन आ सकते हैं। अभी तक जो 5 आए हैं थोड़ा बहुत वेरिएशन हो सकता है, लेकिन एसएससी आमतौर पर ज्यादा करती नहीं है वेरिएशन, जैसे कि हमने टायर 1 में देखा सेम पैटर्न फॉलो किया था।
तो ये जो चैप्टर है आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होगी। 4 चैप्टर और डाटा इंटरप्रिटेशन क्वेश्चन आसान होते हैं, ज्यादा इसमें बहुत ज्यादा अलग से पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, मॉक टेस्ट से अपने आप में सोल्व हो जाएंगे। ये जो है इसमें आपकी एफिशिएंसी होना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। इसके अलावा आपका जो चैप्टर इंपॉर्टेंट होगा number system, बाकी सारे इंपॉर्टेंट है, लेकिन number system, work and time, alligation and mixture, profit and loss, इससे भी एवरेज से काफी कंट्रीब्यूशन होता है। लेकिन अगर मैं इसी बात को दूसरे हिसाब से पुट करने की कोशिश करूं एनालिसिस में कि सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में अगर मुझे ये देखना हो कि अब जो उन लोगों के लिए स्ट्रेटजी बनाने में ये स्लाइड हेल्प करेगी जो वर्किंग है और जिनके पास कम टाइम है, तो वो क्या करे, वो इन ऊपर वाले चैप्टर पे सबसे पहले टारगेट करना स्टार्ट करे। अगर उनके पास और ज्यादा टाइम है तो फिर उन पे फोकस करे, फिर और ज्यादा टाइम है फिर इस पे करे, और उनके पास टाइम बिल्कुल नहीं है तो ये चैप्टर आप वो स्किप कर सकते हैं, ज्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इन इतने चैप्टर से सिर्फ 7, 8, 9 क्वेश्चन आते हैं, हो सकता है 5-6 क्वेश्चन उसमें से आप वैसे ही कर दें, 5-6 क्वेश्चन तो वैसे ही कर दें, तो इसलिए इस पर ज्यादा टाइम खराब करने की आवश्यकता नहीं है। तो ये जो स्लाइड है वो आपको एक इंडिकेट कर रही है कि अगर आपको 50% क्वेश्चन है वो आमतौर पे 5 चैप्टर से हो जाते हैं, एवरेज हो या फिर डाटा इंटरप्रिटेशन भी आप यहाँ पे ला सकते हैं, तो 5 चैप्टर से 50% क्वेश्चन है वो कवर हो जाते हैं। तो ये स्लाइड ये इंपॉर्टेंट इस वजह से है क्योंकि वर्किंग लोग है वो कैसे वो कंपेरेटिव इंपॉर्टेंस दे टॉपिक को। और मैं एक चीज और बताना चाहूंगा, जब आप मॉक टेस्ट करें आपके एक्सेल में स्लाइड ऐसी एक होनी चाहिए, जैसे मैंने आपको यहां पे लिखा है, आप एक एक्सेल सीट बनाइए और उसमें ये सारी चीजें होनी चाहिए, फिर किस चैप्टर से उस मॉक टेस्ट में क्वेश्चन है। एक तो उससे यह भी पता चलेगा कि ये टेस्ट कितना ज्यादा रेलेवेंट है, 5-10% इधर उधर हो सकता है, लेकिन आप उसको फॉलो करने की कोशिश कीजिए और उसमें एक लिखिए यहाँ पे ये अगर वो क्वेश्चन आपका करेक्ट है जैसे नंबर सिस्टम का, तो यहाँ पे ग्रीन कीजिए। जो मान लो 4 में से 4 ग्रीन आपको, इससे आपका एक तालिका बनेगी और उसमें हो सकता है 20 क्वेश्चन या 10 क्वेश्चन मान लो आपके रेड में आ गए हैं, रेड में आ गए, अगर आप नहीं अटेम्प्ट किया है तो आप कोई और कलर दे दीजिए। इससे 3-4 चीजें होंगी कि आप उस क्वेश्चन पर दोबारा जा सकते हैं। और आपके जैसे आगे स्लाइड में बताया गया है कि 100 क्वेश्चन जो मोस्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन आपको लग रहे हैं वो आपकी डायरी में सिर्फ निशान से काम नहीं चलेगा, क्योंकि डायरी में मेमोराइजिंग एबिलिटी ज्यादा हो जाएगी जब आप लिख लिख कर देखेंगे उसको। और आप बोलेंगे मेरे पास इतना टाइम नहीं है, लेकिन मैं तो सिर्फ 100 क्वेश्चन की तो बात कर रहा हूं और वो कर रहा हूं जो कि आपको ज्यादा रिजल्ट देगा। तो जो आपको 100 क्वेश्चन मुश्किल लगे, आप अपनी डायरी में आप अपनी डायरी में उन क्वेश्चन को और उनका आंसर या रेलेवेंट ट्रिक या सॉल्यूशन करने की टेक्निक है वो लिखिए और उनको बार बार रिवीजन कीजिए। अगर मैं ये बोलूं कि मेमोराइज कीजिए, क्योंकि 100 क्वेश्चन में 25-30 क्वेश्चन डायरेक्ट आएंगे और बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आएंगे थोड़ा वो डिफरेंस होगा। तो ज्यादातर स्टूडेंट क्या करते हैं कि वो याद हो जाते हैं उनको जो बार बार करते हैं, और उनको आपसे आप बोल सकते हैं कि आप याद कीजिए क्वेश्चन, तो भी कॉम्पिटिशन एग्जाम में यह हाईली रेलेवेंट टर्म होगा याद करना मैथ में भी। इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात की हमने। फिर है कि आपको एम 200 बाय 200 क्यों करना रखना चाहिए। अगर आप 25 क्वेश्चन कर सकते हैं टायर 1 में, तो टायर 2 में क्यों नहीं कर सकते 100%, नंबर 1। नंबर 2, ये सारे क्वेश्चन आपके किए हुए मिलेंगे आपको, शायद ही कोई क्वेश्चन हो जो नहीं किया हुआ मिले। जब आपके किए हुए क्वेश्चन होंगे सारे या उसके नजदीक होंगे, स्टेटमेंट चेंज हो सकती है, तो आप वो क्यों नहीं कर सकते 200 मार्क्स, 200 मार्क्स मतलब 100 क्वेश्चन, एक क्वेश्चन 2 नंबर्स का होता है, तो 100 क्वेश्चन आप सोल्व क्यों नहीं कर सकते? 100% कर सकते हैं। अगर आपने ये सोचा, जब आप मॉक टेस्ट पहले दिन से ही आपने स्टार्ट कर दिया कि मेरा एक टारगेट होगा मैथ में, और वो ये है कि सारे के सारे एग्जाम में मैं ठीक करके आऊंगा या आऊंगी, यकीन मानिए आपकी सोच भी वैसी होगी, और जब भी आपका एक क्वेश्चन गलत होगा आपके दिमाग में एक बिजली की तरह चीज को दौड़ेगी और वो आपको पुश करेगी कि मुझे 100 क्वेश्चन ठीक करना है, तो ये गलत कैसे हो गया। आपको चिंता होनी होगी कि मैं क्वेश्चन ये गलत कैसे हो गया, और उससे उसकी क्वेश्चन के बारे में यादाश्त डेवलप होगी, मेमोराइजिंग डेवलप होगी। और जब ये आपको पता चलेगा मैंने वो क्वेश्चन उस टाइम में गलत कर दिया था और वो क्वेश्चन उस तरह का क्वेश्चन या वो क्वेश्चन आ जाता है, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन भी आएंगे, तो आपको पता चलेगा उसमें कि वो जो एक टाइम में बहुत मुश्किल लग रहा था, आपने सिर्फ स्टेटमेंट पढ़कर ही उसका आंसर दे दिया और वो करेक्ट आंसर दे दिया। यह आपके सामने धीरे धीरे प्रवृत्ति डेवलप हो जाएगी। अगर आपने ये प्रवृत्ति डेवलप नहीं रखी और आपने 160 को टारगेट को बड़ा टारगेट मान लिया, तो होता क्या है उसमें, फिर जो क्वेश्चन नहीं आते वो छूट जाते हैं। फिर हमेशा उस पर आप चिंता व्यक्त नहीं करते या आपको दर्द नहीं होता उसमें, और वो जो 20 क्वेश्चन या 30 क्वेश्चन या 10 क्वेश्चन वो होते हैं, आप उस पर उतनी गंभीरता के साथ टूट कर नहीं पड़ते। मतलब उस गंभीरता के साथ जिसमें कि आपको वो जॉब दिलाएगा वो लेवल डेवलप नहीं होता गंभीरता का। तो बेटर यही है कि आप अपना टारगेट 100 क्वेश्चन का रखना है, एक क्वेश्चन भी, और ये सरेआम बोलना है कि मैं 100 क्वेश्चन ठीक करूंगा। जब आप सरेआम बोलते हैं आपकी ईगो हर्ट होती है, अगर आप एक क्वेश्चन गलत होता है तो आपके सेल्फ रिस्पेक्ट को चिंता का दिक्कत आती है, तो उससे आपका तो तैयारी करने का टाइम ज्यादा निकालने का आपका पुश मिलेगा।
Strategy we will follow. सबसे पहले जो हम इस मॉक टेस्ट सीरीज में जो 80 टेस्ट है उसमें जो फॉलो करने जा रहे हैं वो पिछले साल के जो टायर 2 के या उससे पिछले साल के 3-4 साल के जो टायर 2 के पेपर हैं। अगर हम बात करें पिनेकल की तो आपको सबको पता होगा जिन्होंने ज्वाइन किया है, 701 से लेकर 740 की जो सीरीज है वो मैथ से रिलेटेड है और 61 से लेकर 640 की सीरीज है। क्यों हम सीरीज रखते हैं, वो इंग्लिश की टेस्ट सीरीज है फुल लेंथ टेस्ट की। और जैसे आपने देखा था टायर 1 की जो सीरीज थी वो थी 851 से लेकर 900 की, और 1200 की सीरीज होगी पेपर 4 की। ये मैं आपको बता रहा हूँ 1201 से लेकर 1200, क्योंकि उसके पेपर 4 के 20 टेस्ट हैं। फुल लेंथ टेस्ट और सेक्शनल टेस्ट अलग होगी, subject wise day wise paper 4 के उसकी अलग से डिस्कशन होगी। अब ये 701 में से लेकर 740 में ये जो टेस्ट होंगे इसको हम लोग पहले एक्टिवेट करेंगे। आप अभी अपने वहां पे टेस्ट पोर्टल पर जा रहे गए होंगे तो वहां पे आपको नजर आ रहा होगा इनएक्टिव इनएक्टिव इनएक्टिव। अब जब उसमें अपलोड होंगे तो सबसे पहले एक तो उनको अपलोड किया जाएगा इन टेस्ट को, और उनको पहले एक्टिवेट कर दिया जाएगा, और वीडियो पहले इसके बनाएंगे हम लोग। देखो 701 और 702 के वीडियो ऑलरेडी अपडेटेड है और ऐसे ही 603 तक अपडेटेड है। लेकिन अब जो अगला वीडियो एकदम होगा वो सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम लोग कवर कर देंगे। इससे फायदा क्या होगा और हम क्यों ये अपना रहे हैं वो बहुत मैं क्लियर बताना चाह रहा हूं कि एक तो जो एक भ्रांतियां दिमाग में होती है और एक जो होता है कि मुश्किल आएगा आसान आएगा, ये सब खत्म हो जाएंगे। और आप देखिए कि जब हम ये कर रहे होंगे तो आपको जो पिनेकल के स्टूडेंट जिन्होंने टायर 1 टेस्ट सीरीज ज्वाइन की थी या उन्होंने कोचिंग ज्वाइन कर रखी है, उनको लगेगा कि ये सारे क्वेश्चन तो हमें आते ही हैं। उससे आपका जो कॉन्फिडेंस का लेवल होगा वो बहुत अच्छा होगा, और अगर आते हैं तो इसमें आपको स्कोर भी अच्छा आएगा। और दूसरी बात क्या है कि हम जब इसके वीडियो बनाएंगे और तो आपको पता चलेगा कि सारे के सारे हम अब जान चुके हैं कि वो कौन से क्वेश्चन होते हैं SSC CGL के। तो आप आलतू फालतू क्वेश्चन नहीं करेंगे या आलतू फालतू में 5% वेरिएशन ला सकते हैं कि अगर मान लो एसएससी भी थोड़ा बहुत ट्रेंड चेंज करे तो इससे ज्यादा नहीं होने चाहिए। इससे दो फायदे, ए कि आपको पता चलेगा कि आप ये क्वेश्चन इतने मुश्किल नहीं है, बहुत आसान क्वेश्चन आपको लगेंगे, नंबर 1। इससे आपकी भ्रांति दूर होगी। तीसरा कि बहुत सारे स्टूडेंट को जो पिनेकल के ऑलरेडी है टायर 1 ज्वाइन किया था उन्होंने टेस्ट सीरीज, उनको ये क्वेश्चन ज्यादातर आ रहे होंगे, शायद ही कोई एक दो क्वेश्चन हो जो उन्होंने नहीं देखा हो इस दौरान, ठीक है। तो ये इससे उनको ये फायदा होगा। एक तीसरा कि इन सभी के वीडियो जब आपके पास होंगे और आपके पास रेलेवेंट कंटेंट होगा तो एक जो एक स्टार्ट होता है, जैसे होता है ना वनडे क्रिकेट मैच में अगर आपके 10 ओवर में बहुत अच्छे रन बन जाते हैं और कोई विकेट नहीं गिरती है तो आपका जो मोमेंटम होता है ना वो बहुत ज्यादा हाई होता है। तो हम हाई नोट पे इसको स्टार्ट करना चाहते हैं, मतलब कि मोमेंटम क्रिएट करने के लिए, स्टूडेंट का कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए कि उन्होंने सारे के सारे इमीडिएटली कर लिए अगले 10-15 दिन में मैक्सिमम 10 दिन लगेंगे इसको सभी को, 10 या मैक्सिमम 15 दिन, उसमें सारी चीजें कवरेज आ जाएगी। तो जब आपके इन हैंड आ जाती है कोई चीज, संभावना आपकी मोटिवेशन की और एनर्जी की और 200 मार्क्स लेने की वो बढ़ेगी। आप भी सोचेंगे मैं भी लूंगा। अब वो एवरेज स्टूडेंट सोचना स्टार्ट करेगा कि मुझे 100 के 100 क्वेश्चन ठीक करने हैं, फिर वो दिमाग से निकल जाएगा कि मेरा मैथ अच्छा है और कर रहा है कितना 170 180। तो उसकी जो फिलोसफी है सोचने की, वो ही चेंज करना इस सबसे बड़े काम में पिनेकल का होगा। फिर अगली बात करूं मैं, एक तो जैसे मैंने बताया कि जो हमारा सबसे पहला टारगेट होगा सभी के वीडियो बनाना, इसमें जो पिछले साल के, और पहले उन पे फोकस करना जिससे स्टूडेंट का लेवल हाई हो। और जैसे वन डे मैच के साथ मैंने कंपेयर किया कि पहले 10-15 ओवर में हमें बहुत ज्यादा रन बना देने हैं जिससे कि वो और बिना विकेट खोए। अगला जो विकेट होगा, इसका मतलब 10 से 20 ओवर का जो मैच चलेगा 50 ओवर मैच में, तो उसमें हम लोग आप बोल सकते हैं कि इस जो ये पिछले साल टायर 2 के प्रीवियस ईयर के जो सोल्व कर लेंगे मॉक टेस्ट, उसके बाद हम लोग 2000 एडवांस मैथ है, ये 7 साल चलता रहेगा। पोर्टल पे 2000 क्वेश्चन चढ़ेंगे, हम लोग अपलोड करेंगे, वो किसके, एडवांस मैथ से रिलेटेड। आपने देखा होगा 500 क्वेश्चन सीरीज है पिनेकल की एडवांस मैथ पे, मतलब 500 question mensuration, 500 question algebra, 500 question geometry, 500 question trigonometry, 2000 plus question है वो बैंक है हमारे पास जो कि हम स्टूडेंट को देते हैं। और ये सारे के सारे क्वेश्चन है वो अब स्टूडेंट को याद होनी चाहिए, सिर्फ सोल्व करना नहीं, याद होनी चाहिए, इतनी एबिलिटी होनी चाहिए। इसका मतलब वो पहले दिन में तैयारी करे, रात को फिर टेस्ट दे, हर रोज इसकी एक्टिविटी 2000 क्वेश्चन, इसका क्योंकि 50% है वो सिलेबस तो इसी पे आधारित होगा, तो इसका मतलब इसमें कंप्रोमाइज नहीं कर सकते। और इसका टेस्ट पोर्टल पे आपकी परीक्षा होगी, ये 2000 के सारे के सारे क्वेश्चन आपको धीरे धीरे हम लोग हर रोज के टारगेट के अनुसार इस पे टेस्ट पोर्टल पे आ जाएंगे। All variety question on finger tips, 400 project 400 आपने देखा होगा हमारा, या आपने सुना होगा, या हमारे वीडियो देखे होंगे, क्योंकि चैप्टर वाइज वीडियो है वो सारे 400 क्वेश्चन सीरीज के ऊपर आधारित है, मतलब वैरायटी क्वेश्चन कवर किए हुए हैं चैप्टर वाइज वीडियो में, और वो सारे के सारे क्वेश्चन आपके फिंगर टिप्स में होने चाहिए। फिंगर टिप्स पे मीन्स याद होने चाहिए, जैसे आपके दिमाग में आए कि ये क्वेश्चन वे वाला है तो तुरंत पता होना चाहिए इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है और इसकी टेक्निक क्या होती है। दिमाग लगाने के लिए ड्राइव करना या सोचना वो नहीं होना चाहिए इन वैरायटी क्वेश्चन पे, वो सीधा पता होना चाहिए तुरंत कि इस क्वेश्चन को ऐसे करते हैं, इस क्वेश्चन को ऐसे करते हैं। तो ये जो चैप्टर वाइज वीडियो लेक्चर बने हुए हैं उसके ऊपर आपकी कमांड है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए उन पे, इससे सारा मैथ अपने आप कवर हो जाएगा। Daily syllabus day wise as per importance of the topic design, जैसे हमने बताया JobAssure के वीडियो में कि डेली सिलेबस होगा, उसके बाद हर रोज टेस्ट होगा, सेक्शनल टेस्ट और एक फुल लेंथ टेस्ट होगा। तो अगर मैं मैथ की बात करूं तो मैथ में सिलेबस को डिवाइड कर दिया जाएगा और उसका टेस्ट होगा, जैसे 2000 क्वेश्चन को डिवाइड कर दिया और वो जो सिलेबस है हम लोग 40 डेज में कवर करेंगे। अगर 60 डेज का टाइम है अभी एग्जाम में, लगभग 60 डेज, 55-60 डेज का टाइम है। अगर आपने JobAssure का वीडियो देखा हो तो उसमें जो एसएससी ने बताया है डेट को कि नवंबर मंथ में होगा और जनवरी में टायर 3 होगा, तो उसी को ध्यान में रखते हुए हमने 15 के आसपास पहले खत्म करने की कोशिश की है ताकि आपका सिलेबस पूरा मैथ और इंग्लिश दोनों का 40 डेज में खत्म हो जाए और आपके पास 15-20 दिन सिर्फ मॉक टेस्ट और रिवीजन के बचे। तो इसका मतलब अगले 40 डेज में हमें सिलेबस खत्म करना है। जो स्टूडेंट ने अभी ज्वाइन नहीं किया है ये JobAssure Program या Online Coaching batch, आप Online Coaching batch ज्वाइन करें या JobAssure ज्वाइन करें, टायर 2 सबको ही एक्सेस, सब लोग एक्सेस कर सकते हैं। तो वो इमीडिएटली ज्वाइन करें अगर नहीं किया है तो, और अगर नहीं करना चाहते हैं तो उनकी मर्जी है। डेली यूनिट या डे वाइज सिलेबस टेस्ट और डेवलप 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रिक्स। देखो अपने अपनी ट्रिक है, आप डेवलप कीजिए। मैंने भी काफी ट्रिक है वो समझाई हुई है, वीडियो लेक्चर आपको पता होगा और अगर जो लोग ज्वाइन करें उनको और पता चलेगा। चैप्टर वाइज भी बहुत सारी ट्रिक्स हैं। उसके बाद सभी स्टूडेंट को जो JobAssure ज्वाइन कर रहे हैं, जो टायर 1 के वीडियो हमने बनाए थे टेस्ट सीरीज के, अब ये देखिए कि लगभग 1250 टेस्ट थे, 50 टेस्ट में और 25 क्वेश्चन होते हैं एक टेस्ट में, तो लगभग 1000 से ज्यादा क्वेश्चन है हमने टायर 1 के वीडियो बनाए थे। आप बोल सकते हैं 50 वीडियो उनको वो एक्सेस मिलेगा। किसको एक्सेस मिलेगा? जो ऑनलाइन स्टूडेंट है उनको ऑलरेडी एक्सेस है, जो हार्डवेयर स्टूडेंट है उनको ऑलरेडी एक्सेस है। इन टायर 1 के वीडियो का, जिसमें बहुत सारे ट्रिक्स हैं, बहुत सारे ट्रिकी क्वेश्चन हैं, बहुत सारे डिफिकल्ट क्वेश्चन भी हैं इसमें, वो सारे के सारे जो वीडियो हैं हम लोग JobAssure जो ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडेंट, उनको इन सभी वीडियो का एक्सेस मिलेगा। वो डाउनलोड कर सकते हैं, अपने स्टोर में परमानेंटली रख सकते हैं। और उसमें से आप देखिए कि आप कौन से आपके अनुसार 100 ट्रिक्स है जो आप सिलेक्ट करेंगे या अपनी खुद की डेवलप करेंगे, लेकिन आपका जो डाटा बैंक खुद का है वो आपके पास 100 ट्रिक्स का होना चाहिए। ट्रिक्स एक इंपॉर्टेंट रोल अदा कर सकती है, क्योंकि टायर 1 में अगर टाइमिंग इश्यू नहीं था, लेकिन ऐसा नहीं है, टायर 2 में टाइमिंग बहुत बड़ा इश्यू हो सकता है कई स्टूडेंट्स के लिए। तो ये ट्रिक इंपॉर्टेंट रोल अदा करेगी। आपका बैंक होना चाहिए। और आप, मैंने बहुत सारी ट्रिक समझाई हुई है, इसमें से आप या तो सोर्स सेलेक्ट कीजिए या खुद बनाइए अपनी, लेकिन जिससे कि अगर वो 100 ट्रिक्स याद है और हर रोज रिवाइज करता है सोने से पहले, और वो ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, अगर आपने एक दो बार रिवाइज कर ली तो 10-15 मिनट में 100 ट्रिक्स रिवाइज हो जाएगी। तो 15 मिनट में ये रिवाइज हो जाएगी। ये जो वैरायटी क्वेश्चन है ये लगभग आधा घंटा में रिवाइज हो जाएगा। तो आप हर रोज एक्टिविटी करेंगे, ये जो मैं आपको बता रहा हूं, तो आप मैथ को बहुत आसानी से उसकी तरफ बढ़ेगी टारगेट 200 बाय 200।
Become fluent in 100 most difficult question, मैंने थोड़ी देर पहले भी जिक्र किया था, आपको जो आपके अनुसार लगे आप उसमें भी देख सकते हैं। जैसे 1250 क्वेश्चन की जो वीडियो लेक्चर ऑलरेडी टायर 1 के हैं, फिर हम लोग टायर 2 के हर क्वेश्चन का वीडियो बनाएंगे। 40 टेस्ट सीरीज है मैथ से रिलेटेड और 40 है इंग्लिश से रिलेटेड फुल टेस्ट। इसका मतलब 40 इंटू 100 4000 क्वेश्चन के वीडियो लेक्चर्स होंगे। अब उस 4000 में और ऑलरेडी आपके पास है, आपको ये जरूर होगा कि आपको सिर्फ 100 क्वेश्चन वो कौन से हैं जो आपको बहुत ज्यादा मुश्किल लगते हैं और वो आमतौर पर एग्जाम में आ भी सकते हैं, तो उनको आप सिलेक्ट कीजिए और उनका एक डाटा बैंक बनाइए और वो रजिस्टर में लिखिए। जो मैं ये बातें बता रहा हूँ वो आप रजिस्टर रखिए, रजिस्टर बनाइए। जब आप खुद हाथ से लिखेंगे आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। और वो 100 क्वेश्चन जो डिफिकल्ट क्वेश्चन आप रिवाइज कीजिए। एक टाइम ऐसा भी आएगा कि ये क्वेश्चन हो सकता है आपको बहुत आसान लगे, हो सकता है बहुत आसान लगे, और अगर आपने ये नहीं बनाया ये बैंक, तो ये क्वेश्चन क्या है कि वो भूल भुलैया में घूम जाएंगे, मतलब समुद्र में पता भी नहीं चलेगा वो थे कौन से। तो इसको आपको मार्क करना, इन क्वेश्चन को बुक मार्क करना या चिन्हित करना और इनको पकड़ना और इस पर सोल्व करना, कमांड करना, ये बहुत बड़ा आपकी जिम्मेदारी है और इससे आपको 5-7 क्वेश्चन ज्यादा अटेम्प्ट करने में हेल्प मिलेगी। तो मैं तो 3-4 जो अभी तक मैंने बात बताई ए कि 100 क्वेश्चन आपके होने चाहिए डिफिकल्ट वाले, 100 ट्रिक्स होनी चाहिए, जो 400 क्वेश्चन वैरायटी वाले उस पर कमांड होनी चाहिए, और आप टायर जो ट्रिक्स वाले सारे वीडियो देखो, और ये जो 50 वीडियो है 1250 टायर 1 वाले ये भी हम एक्सेस देंगे, ये भी देखिए, और टायर 2 के 400 वीडियो है ये भी आप देख सकते हैं, और इसमें देखिए कि आप कहां कहां पे परफेक्शन के साथ में 100 स्कोर करने के लायक कब होते हैं। 40 full length test, take test, analyse it, watch video explanation. मैंने एक चीज आपको बताई थी कि आप एक्सेल शीट बनाइए और उसमें देखिए और कि लाल कहां पे आपका कितने हो रहे हैं, और एक ऐसी टाइम आएगा सिचुएशन जब आपके लाल होना ही बंद हो जाएंगे, क्योंकि आपने ये पहले ऑलरेडी अपने कब्जे में कर रखे है जो कि आपको तंग कर रहा है। तो इससे 10-15 जो नंबर है आपके बढ़ेंगे, और यही चाहिए, इतने ही नंबर होते हैं जो कि आपको जॉब दिलाएंगे। यह डिफरेंस हमें क्रिएट करना है। ये जो बाकी जनता तैयारी कर रही है, जो पिनेकल के स्टूडेंट होंगे या अंडर गाइडेंस काम करेंगे या हमारे मटेरियल से, कंटेंट से, वीडियो से तैयारी करेंगे, उनमें हम इस तरह का डिफरेंस क्रिएट करेंगे। If you want trick और अल्टरनेट सॉल्यूशन हम लोग डेवलप करेंगे। अगर आपके सामने कोई चैलेंज है कि ट्रिक समझ में नहीं आ रही है या आपके पास नहीं है या हम डेवलप करना चाहते हैं, या कई बार क्या होता है कि बिना ट्रिक ही कोई क्वेश्चन है ज्यादा बेटर हो सकता है, थोड़ा सा कंपेरेटिवली बड़े मेथड से, क्योंकि वो समझ में ज्यादा बेटर आ सकता है। तो आपको उसको फॉलो कीजिए जिसमें आप सबसे ज्यादा कंफर्टेबल है। और हम भी इस पर रिसर्च हमारी चलती रहती है हमेशा।
अगर आपके सामने कोई इस तरह का चैलेंज है तो आप लिखिए, एक मेल डालिए मुझे, और जब भी टाइम मिलेगा उस पर मैं कोई ना कोई वर्क करूंगा और एक बेटर सॉल्यूशन देने की कोशिश करूंगा। Memorize important question solving technique and practice. जो टेक्निक को मेमोराइज कीजिए, जैसे मैंने आपको बताया इसकी टेक्निक जो आपको कौन से क्वेश्चन तंग कर रहे हैं, ट्रिक्स है वो आप याद कीजिए और उसको प्रैक्टिस कीजिए और इंप्लीमेंट कीजिए, क्योंकि 15-20 क्वेश्चन का डिफरेंस आपको क्रिएट करना, बाकी लोग वो नहीं कर पाएंगे, आपको ये जरूर करना पड़ेगा, वरना अगर नहीं करेंगे तो पिछड़ जाएंगे, 100 बाय 100 से आप दूर रहेंगे। अब ये थी जो कि हम इस पैटर्न पे हम लोग तैयारी करवाएंगे स्टूडेंट्स को, चाहे वो JobAssure है और जो ये हमारी टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर रहे हैं स्पेशली वीडियो एक्सप्लेनेशन वाली, उसका फायदा ये भी उठा सकते हैं क्योंकि उसमें 4000 क्वेश्चन का वीडियो बनेगा। अब मैं आपको फोकस से रिलेटेड कि सिर्फ नॉलेज ही आपको आगे नहीं ले जाएगा, आपकी जो सोच है और एम रखने का कि आपका दिमाग का सोचने का तरीका है वो किस दिशा में होना चाहिए जिससे कि जॉब मिले, और वही मेन डिफरेंस क्रिएट करेगा। आपने देखा होगा जब आप छोटे थे महाभारत सबने जरूर देखी होगी और बहुत सारे लोगों को महाभारत रामायण बहुत पसंद आई होगी। चाहे वो किसी धर्म या जाति का महाभारत अगर वो देखता है तो उसमें कुछ एक लर्निंग ऐसी है, कुछ एक शिक्षा ऐसी है जो हमेशा लाइफ लॉन्ग याद रखी जा सकती है और हेल्प करती है। तो ऐसे ही मैंने 2-3 फोटो निकाले हैं महाभारत से और मैं उसके ऊपर आपका याद दिला रहा हूं और रिमाइंड करा रहा हूं, और उस रिमाइंड आप उसको रिमाइंड भी कीजिए और उसके साथ कनेक्ट कीजिए कि आप अगर 100 क्वेश्चन करेक्ट करने का टारगेट रखते हैं तो कैसे सोचना पड़ेगा। क्या आप दुनिया भर का कचरा कंटेंट तैयार रखेंगे और उसके बाद तैयारी करेंगे और आपको पता नहीं है किस दिशा में तैयारी कर रहे हैं, कभी जुगाड़ करें, किताब किसी से मांग रहे हैं, फोटोकॉपी कर रहे हैं और टाइम वेस्टेज कर रहे हैं, या फिर आप रेलेवेंट स्टडी मटेरियल पर इमीडिएटली फोकस करेंगे। ये सीन उस टाइम का है जब गुरु द्रोणाचार्य अपने शिष्यों की परीक्षा लेते हैं। तो कोई बोलता, गुरु द्रोणाचार्य पूछते हैं अर्जुन से या बाकी सभी से कि बताओ पेड़ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, और वो पहले बता देते हैं वो कि इस पेड़ पे एक पक्षी है। तो सभी शिष्य आते हैं बारी बारी, कोई दुर्योधन है या कोई बाकी सभी लोग आते हैं। कोई बोलता है मुझे पूरा पेड़ दिखाई दे रहा है, कोई बोलता है आसमान दिखाई दे रहा है, कोई बोलता है गुरु के चरण दिखाई दे रहे हैं, कोई बोलता है बंदर दिखाई दे रहे हैं, कोई बोलता है बंदर हो सकता है छुपा हुआ हो। लेकिन जब एक अर्जुन आते हैं तो वो बोलते हैं मुझे, आप वो देखिए वो सीन आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा, और ये सीन देखिए, इस पे वीडियो का नाम है Arjun test on bird eye. तो वो बोलते हैं मुझे तो कुछ नहीं दिखाई दे रहा, सिर्फ और सिर्फ है वो पक्षी की आंख दिखाई दे रही है।
तो गुरु द्रोणाचार्य बोलता है मुझे ऐसे ही शिष्य या ऐसे ही लक्ष्य उसी को बोलते हैं जो बिल्कुल फोकस हो, कि उसको कुछ और दिखाई नहीं दे रहा, सिर्फ एक ही चीज दिखाई दे रही है कि आंख दिखाई दे रही है। तो ये आंख क्या है यहाँ पे 200 मार्क्स। और मैं आपसे उम्मीद क्या कर रहा हूं, मैं आपसे उम्मीद ये कर रहा हूं कि आप अर्जुन हो, और अगर अर्जुन नहीं हो तो बाकी में है तो आपको फिर सारी चीजें दिखाई दे रहे हैं, आपको 180 भी नजर आ रहा है, 160 भी नजर आ रहा है, हो सकता है आप 150 पे हो जाएं, हो सकता है पता नहीं पेपर कैसा है, ये विचार होंगे। हमें ये विचार नहीं चाहिए, हमें विचार चाहिए सिर्फ एक ही कि 200 नंबर आने हैं। तो ये एक तो फर्स्ट लर्निंग ये। दूसरी ये लर्निंग आपने फिर अर्जुन की महाभारत के में दोबारा पिक्चर, क्योंकि महाभारत से रिलेटेड मैं आपको लिंक करवाने की कोशिश कर रहा हूं। जब द्रौपदी का स्वयंवर होता है तो बहुत सारे लोग राजा महाराजा आते हैं, और उसमें जब किसी से कोई बात नहीं बनी तो आखिर में अर्जुन आते हैं। और मुद्दा क्या था यहाँ पे कि उसको नीचे जो कड़ाहा है उसमें देखकर, उसकी परछाई देखकर मछली की आंख में तीर लगाना है, फिश की आई में तीर लगाना है, और अर्जुन उस लक्ष्य को आसानी से भेद पाए, क्योंकि उन्होंने वो जो पिछला लक्ष्य देखा था, आपने देखा था आई वाला, कि उनके दिमाग में बहुत फोकस बन जाता था। इसमें और दूसरे में लोगों में फर्क क्या था कि इनके दिमाग में फोकस बनता था। तो फोकस ही बनाने के लिए ये एक इंपॉर्टेंट लर्निंग है कि आपको फोकस किस पे रखना है कि सिर्फ और सिर्फ SSC CGL, SSC CGL के रिलेटेड ही क्वेश्चन, SSC CGL से रिलेटेड ट्रिक्स और उससे रिलेटेड 100 ये जो 200 मार्क्स का टारगेट, ये आपके दिमाग में बिल्कुल पिक्चर क्लियर होनी चाहिए, इधर उधर के दिमाग टाइम खराब करने का नहीं। फिर एक सीन और आता है जो बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग भी है, और मैं आप लोगों को और सभी स्टूडेंट को हमेशा बोलता हूं कि जब आपको अपनी लाइफ की अगले 60 साल डिसाइड करने हैं तो आपका एटीट्यूड बहुत अग्रेसिव होना चाहिए और टारगेट पे आपको टूट कर पड़ना है, और आपको वो करो या मरो की नीति से अचीव करने की कोशिश करनी है। एक सीन आता है महाभारत में, कर्ण और अर्जुन के बीच में युद्ध होता है, और जब कर्ण का पहिया इसमें धंस जाता है तो श्री कृष्ण उनको बोलते हैं कि अब तीर चला, क्योंकि उसका टारगेट, श्री कृष्ण का मकसद क्या है कि आप अपने लक्ष्य पर अटैक कीजिए, आप दिमाग मत घुमाइए इधर उधर कि मैं क्यों चलाऊं तीर, ये गल वो नीचे है, मैं रथ पे हूं। श्री कृष्ण क्या बोलते हैं कि आपका टारगेट सिर्फ एक है और वो है कि उसका वध करना। आपके दिमाग में और चीज बिल्कुल नहीं आनी चाहिए। सेम स्टोरी यहां पे है कि आपको 200 का टारगेट है, ये होगा नहीं होगा ये तो दिमाग में आना ही नहीं चाहिए। और वो कोई मुश्किल क्वेश्चन आ रहे हैं, पेपर एसएससी के लीक हो गए, पता नहीं कैसा आएगा, क्या इस किताब से काम चलेगा नहीं चलेगा, मॉक टेस्ट कैसे होंगे, ये आलतू फालतू विचार छोड़िए और सिर्फ निशाना इस पे लगा दीजिए, दिमाग नहीं लगाना इधर उधर। तो तीसरी लर्निंग ये। इसी लर्निंग के साथ में मैं आप सभी लोगों को बेस्ट विशेष मेरी तरफ से आशीर्वाद देता हूं कि आप भी मछली की आंख में तीर मारिए, पक्षी की आंख में तीर मारिए, 200 200 का टारगेट रखिए। और जो 5-7 मैंने मुख्य बातें बताई है कि आपको सबसे पहले जो हम लोग करवाएंगे अभी विद वीडियो एक्सप्लेनेशन, पिछले साल के 2012 से लेकर सारे क्वेश्चन पेपर tier 2 के, उसके बाद डेली रूटीन भी होगा जो डे 15 तारीख से स्टार्ट हो जाएगा। 2000 क्वेश्चन आपको वो करने हैं मॉक जो एडवांस मैथ से रिलेटेड। आपका टारगेट बहुत बिल्कुल साफ आपके दिमाग में होना चाहिए। 100 ट्रिक्स आपकी टिप्स पे होनी चाहिए, 400 वैरायटी क्वेश्चन आपकी टिप्स पे होनी चाहिए। उस सभी के वीडियो है, सैकड़ों वीडियो आपके सामने होंगे और उस ट्रिक्स के साथ में होंगे। आपको हम गाइड करेंगे अगर आपके सामने कोई चैलेंज होगा तो। और आप 100 क्वेश्चन आपके कौन से आपको लगता है कि मुश्किल क्वेश्चन हो सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा अगर आपको इस 100 को बढ़ाना चाहते हैं तो 200 तक ले जा सकते हैं। इससे ज्यादा फिर ये मुश्किल नहीं, बल्कि आप मुश्किल में, क्वेश्चन मुश्किल नहीं है, आप मुश्किल में हैं, ऐसी हालात होगी। तो मैं आपसे निवेदन करता हूं कि इमीडिएटली आप इस काम पे लगिए। अगले 40 दिन में सिलेबस खत्म, 60 डेज में आपका टेस्ट, और अगले 60 डेज अगले 60 साल का आपका लाइफ बताएंगे। 60 इयर्स की लाइफ 60 डेज डिसाइड करेंगे। इसी उम्मीद के साथ कि आप इस पे फोकस करें। Thank you very much. जय हिंद, ऑल the best.